हाय एवरीवन, मैं रीनू एक बार फिर से स्वागत करती हूँ अपनी एक और नई वीडियो के साथ। तो मुझे आज जो केक का ऑर्डर मिला है उसके लिए मैंने स्पॉन्ज कढ़ाई में बेक किया है एंड आप देख सकते हो कितना अच्छा स्पॉन्ज बना है, काफ़ी जालीदार बना है एंड बहुत ही सॉफ्ट बना है। ये मैंने वेनिला प्रीमिक्स से रेडी किया है एंड थ्री लेयर में मैंने इसको कट कर लिया है। अभी मैं इसकी डेकोरेशन करूँगी। तो रख ली है मैंने अपने केक की फ़र्स्ट लेयर। फ़र्स्ट लेयर रखते टाइम सबसे पहले आपको नीचे क्रीम लगानी होती है कि आपका जो बेस है वो स्लिप ना हो।
ताकि
तो अच्छे से मैंने इसको मॉइस्ट कर लिया है। शुगर सिरप से आप कर सकते हो मॉइस्ट, बट मैंने स्ट्रॉबेरी क्रश पानी में ऐड करा था एंड उसी से इसको सोक कर लिया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप जिस भी फ्लेवर का क्रश या कोई भी फ्लेवर आप यूज़ कर रहे हो उसको ही आप पानी में थोड़ा सा ऐड करके उसको सोक करें तो केक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी रख ली है मैंने अपने केक की सेकंड लेयर, इसको भी मैंने अच्छे से सोक कर लिया है। सोक करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपकी क्रीम अच्छे से सेट होती है। तो अभी क्रीम रखने के बाद मैं इसको अच्छे से फैला लूँगी पूरे केक के ऊपर। अभी डाल दूँगी स्ट्रॉबेरी क्रश एंड उसको भी अच्छे से मैं स्प्रेड कर लूँगी। एंड अभी मैं फाइनल लेयर रखने वाली हूँ। तो फाइनल लेयर रखने के बाद इसको भी अच्छे से सोक कर लेना है। जो हमारे केक का सबसे नीचे वाला पार्ट होता है वो मैंने सबसे ऊपर रखा है। एंड अभी मैंने इसको अच्छे से क्रम कोटिंग कर ली है। मेरा कैमरा यहाँ पर पता नहीं कैसे ऑफ हो गया था तो क्रम कोटिंग की मैं आपको नहीं बता पाई हूँ, बट अदर वीडियो में सेम ही इसी तरह से मैंने दिखाया होता है, आप उसको भी जाके चेक कर सकते हो। एंड अभी मैं क्रीम की एक मोटी सी लेयर बना रही हूँ ताकि हमारा जो बेस है वो अच्छे से छिप जाए। उसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट डेकोरेशन। तो मैंने अच्छे से क्रीम को साइड में लगा लिया है। पहले आप हमेशा साइड में ही क्रीम लगाएं, उसके बाद आप ऊपर की क्लीनिंग करें, तभी आपका केक अच्छे से सेट होगा एंड अच्छे से क्लीन होगा। क्लीनिंग करते टाइम आपको जहाँ भी लगे आपकी क्रीम कम लगी है, ज़्यादा लगी है, तो इसी टाइम सारा आपको सेट करना है। अगर क्रीम कम लगी है तो वहाँ थोड़ी सी और लगाएं एंड फिर से नाइफ़ घुमाएं। आप स्क्रैपर का यूज़ भी कर सकते हो। तो यहाँ मेरी क्रीम थोड़ी सी कम लगी थी एंड डॉट जैसा बन रहा था एंड बेस भी मेरा दिख रहा था, तो मैंने और क्रीम लगाई एंड अच्छे से उसको छिपा लिया, क्योंकि हमारा जो पूरी डेकोरेशन रहती है वो क्रीम के ऊपर ही डिपेंड रहती है। तो आपकी क्रीम जो है अच्छे से व्हिप हुई होनी चाहिए, तभी आपकी डेकोरेशन अच्छी होगी। पूरा क्लीन करने के बाद मैंने फ्रिज में केक को 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख लिया था। उसके बाद क्योंकि आप जो भी डेकोरेशन करते हो तो आपका केक ख़राब नहीं होगा। तो मैंने सिर्फ डॉट डॉट ही लगाए हैं नीचे केक के बेस के ऊपर। तो अभी मैं नाइफ़ से इसको ऊपर की तरफ रफली स्प्रेड कर दूंगी अपने केक के ऊपर। जो मैंने मेरा आज का बॉर्डर है वो मैं इसी तरह से बनाने वाली हूँ। तो ये वाला जो बॉर्डर है वो बहुत सुंदर लगता है देखने में। फर्स्ट मैंने ऊपर की तरफ सीधा ही नाइफ़ को घुमाया था, बट फिर मैंने बाद में थोड़ा सा इसको टेढ़ा कर दिया एंड तिरछी तिरछी इसमें हर लाइन तिरछी तिरछी लगा के इसके, इसका पूरा बॉर्डर रेडी किया। एंड रेडी करने के बाद थोड़ा सा आपको रफ लगेगा तो उसके लिए मैंने उसी पिंक कलर के क्रीम से डॉट डॉट छोटे छोटे मोती जैसे डॉट बना लिए। एंड उसके बाद मैंने गोल्डन स्प्रिंकल इस पर स्प्रेड कर दिए, जिससे हमारा बॉर्डर बहुत सुंदर लगेगा देखने में। एंड अभी कर लेते हैं ऊपर की डेकोरेशन। तो मैं, मैंने ले ली है नूर ट्वेंटी फोर नंबर नोजल। तो इससे मैं इसी तरह से रफ जैसे फ्लावर बना लूँगी, जो लास्ट में आप देखोगे तो देखने में बहुत सुंदर लगेंगे। एंड इसी तरह से हमें एक फ्लावर का ये सेट रेडी करना है। आपको अभी समझ में नहीं आएगा, जब पूरा केक रेडी होगा तो तभी आपको समझ में आएगा। तो अभी मैंने ग्रीन कलर की क्रीम फिल करी है पाइपिंग बैग के अंदर एंड छोटा सा उसको कट करके आपको फ्लावर की जो स्टिक है वो बना लेनी है। तो अभी मैंने सिर्फ इतना ही बनाया था, बट उसके बाद मैंने आज का जो केक है ना पूरा ख़राब कर दिया, बट मैंने उसको फिर ठीक भी कर दिया लास्ट में। वो आपको वीडियो में आगे पता चलेगा कैसे मैंने क्या किया। एंड साइड में मैं अभी हैप्पी बर्थडे लिख दे रही हूँ। ये एक लड़के का ऑर्डर था जिसने अपनी मम्मा के लिए केक बनवाया है, तो हैप्पी बर्थडे मैंने साइड में लिख लिया एंड बीच में मॉम लिख लिया। तो उसको ओवरलैप करने के लिए ऊपर से मैंने ग्रीन कलर की क्रीम का यूज़ किया है ताकि एक जो थ्री डी लुक है वो आए। एंड अपने फ्लावर के ऊपर भी गोल्डन स्प्रिंकल डाल दिए हैं हल्के हल्के एंड कर ली है सिल्वर कलर की स्प्रे। तो सिल्वर स्प्रे से एक अलग सी साइन आती है जो आप देख सकते हो, हल्का सा आपको यहाँ भी देखने को मिल ही जाएगा। एंड मैंने लास्ट में छोटा सा रिबन की तरह बना लिया है नीचे पत्तियों के लास्ट में। एंड उसके बाद मुझे लगा कि मैं कुछ और करती हूँ, बट सारा काम जब ठीक चला हो तो कुछ ना कुछ गड़बड़ तो होनी ही है। तो वही बस मैं यहाँ पर करने जा रही हूँ, जो मैंने पूरा बाद में मुझे हटाना पड़ा क्योंकि ये देखने में मुझे बहुत गंदा लगा बाद में। एंड जो सिंपल सा मैंने डेकोरेशन पहले करा था वही अच्छा लग रहा था, बाद में मुझे ये लगा, बट फिर हटाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि हमारी जो क्रीम है वो सेट हो चुकी होती है। तो इस स्टेज पे अगर क्रीम को रिमूव करोगे तो थोड़ा टफ तो होता है। तो वही आज मेरे साथ भी हुआ, तो मुझे क्रीम बाद में हटानी पड़ी। तो ये देखिए हटाने के बाद का लुक, तो इसको मुझे जैसे कैसे मैनेज करना ही पड़ा बाद में, बट फिर भी आप बताएँ आपको लास्ट में मेरा केक का डिज़ाइन कैसा लगा। ये मेरे केक का फाइनल लुक है। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अगर कोई सजेशन हो तो कमेंट करें, अगर ऐसी ही और वीडियो देखनी हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you for watching guys.